आधार आज प्रस्तु थे श्री हमिदुल्ला का लिखर आटक तो सुनीन आटक आधार टुी श्री अटक किया है काट दो, काट दो, इस चायादार पेड़ को भी काट दो, काट दो इसे, काट दो, अरे मैंने मारिया आप, आप तो रटायर हो चुगी, आप यहाँ, हाँ, मैं, अच्छा, आज दीन द्याल ये रटायर हो रहे हैं, उनकी पाटी में आई हैं, वो तो आपके आइडियल रही है, हम, हम उसी को देखने आया है, हाँ तो मैंने मारिया, चले, बाबु दीन जालने की पाटी में चले, हाँ, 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 भी तौर छायादार, पेड़ था, समय ने जिसके तने को काट दिया समय ने जिसके तने को काट दिया चलो दोस्तो Shakespeare ने कहा है All the world is a stage All the men and women merely players They have their exits and entrances And one man in his lifetime plays many parts आज हमारे दफ्तर के बड़े बाबु दीन दयाल जी रिटायर हो रहे हैं इस मौके पर हम उनके सुखी जीवन और दीरघायू होने की काम ना करते हैं उस दिन जब मैं घर लोटा तो घर वालों का रवया मेरे लिए बदला हुआ था पालने के लिए मैंने अपने हाथ और पैर लहु लुहन किये थे वही मुझे घर के लिए बेगाना और बेकार समझने लगे थे। जिंदगी भर यही तो हुआ था पल्ला फेर भी भारी रहा अजी सुनते हो उठो सवेरा हो गया उठो ना सवेरा हो गया अभी काँ अभी तो रात है सोने रोजे तो सर्दी बहुत है आज है तो क्या बजा होगा पांच बजे होंके खड़ी देखो बत्ते मज जलाओ बच्चे जग जाएंगे सुभे जल्दी तयार करके स्कूल पीजना है उन्हें अरे भाई अभी तो पिताजी भी नहीं उठे बत्ती तो जल रही है उनके खमरे की जब से मा का दियान थुआ है रात भर बत्ते जली रखते है ज़न बहुत है आज अच्छे तरह रजाई ओड़ लो अरे तुम तो तब रही हो बुखार है शायद दो तिन दिन से तबियत कुछ योही सी है तुम भे तो आज तीन दिन बाद दौरे से लटे हो सुभे चलूगी तुम्हारे साथ डॉक्टर के पास पिताजी को साथ लेकर चली जाती हूँ पिताजी? हाँ शीतल तकलीर बढ़ा में अच्छा नहीं होता और फिर पिताजी तो घर पे थे ही उनसे कहा उता? पिताजी की बाद छोड़ो किस काम के रह गए है वो अब? सिर्फ सुभे दूद लाना होता है डेरी से बच्चों के जल्दी जाने के वज़े से वो भी वक्से नहीं होता हूं से सुभे से बस पूजा पाठ में लग जाते हैं जब बार बार याद दिला हो तब कहीं उटकर जाते हैं दूद लाने के लिए कितने बार तो बताया है तुम्हें? मेरी मा भी इनसे जिंदकी भर परिशान रही खुद मर गए और अब हम झेल रहे हैं फिसूल में एक कमरा रोके पड़े हैं मैं तो बस ये जानती हूँ उनकी वज़े से हम हर महीने एक कमरे के किराई का नुकसान उठा रहे हैं क्यों व्यत्थ चिंता करते हो? किसे व्यत्थ डरते हो? कौन तुम्हे मा सकता है? ये लो उठते हैं शुरू हो गए तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया जो लिया यहीं से लिया नहीं जाने कब तक पाठ करते रहेंगे बच्चों को तयार करके सुभ़ जल्दी स्कूल भीजना है ओफो मैं ही दूद ले आता हूँ डेरी से अरे तुम चाहोगे इस ठेंड में? नहीं नहीं उफो तो फिर क्या करें? पिताजी तो पाठ कर रहे हैं वक्त लगेगा उसमें तो महराब करो शामे को तो दौरण से लोटे हो काफी ठके हुए भी हो मुझे नीन भी तो आ रही है मैं जातर कहती हूं उसे चिंता तो आपके इस पाठ से होती है इस घर में आपके रहते कभी कुछ अच्छा नहीं हो सकता बन कीजिए पाठव तुम्हारा क्या जाता है? तुम क्या लाए थे? जो लिया, यहीं से लिया हाँ हाँ जानती हूं आपने पिदा के घर से मैं कुछ नहीं लाई यह सब कुछ आपका है मैं तो खुद यही कहती हूं मेरे इस घर में है ही क्या आप इस तरह ताने मारें गए ऐसी आपसे आशा नहीं थी मुझे अजी सुन रहे हो आत्मा न पहदा होती है न मरती है अब क्या भुववववफ । इस तरह क्यो चिला रही हो सुना तो क्या कह रहे है यह यहां आकर तो देखो कैसे घूरे जारी है मुझे क्या पक रही हो अब कहिए ना क्या कह रहे थे आप के बेटे को भी तो कुछ मालू हो आप मुझे इस गर की बाहू मानते ही कबे जैसे मेरा इस गर में कुछ है ही नहीं ये क्या कह रहियो उचीतर उनके तो आवाज や नहीं आ रही वो तो कुछ बोली नहीं रही पख्वान करें हमिशा के लिए छुपो जाए ओफो ये सुवे सुवे क्या रूना दोना लेकर बैठ गी हो हाँ हाँ तुम भी मस मुझे हिगाटे जा रहे हो इन से कुछ नहीं कहते क्या करूं इन से कुछ कहा और ये खड़े-खड़े इस तरह सुनते रहते मानों पत्थर हो गए अरे ये तो सच मुझ पत्थर की मुरत के दर हे खड़े है क्या हुआ है ने मेरा तो सिर खूं रहा है आँखे बंध हो रही है हाई राव नचाने नचाने मेरे सुसुर को क्या हो गया अरे सितो सच मुझ पत्थर बंगए क्या है सुनों बहारे पिदाजी बंगए स्थाों पिदाजी पत्थर बंगए सुनों नरों डीव मेरा पिदाजी पत्थर बंगए ब्ल dipped Cindy मत्थर बंगए आओ, और इन्हें उठाकर चुपचाप गई भेग दें, इस तरहे इनसे हमेशा के लिए चुपकारा बिल चाएगा हाँ, आओ, इन्हें उठाए पर, पर ये तो, ये तो उठी नहीं रहे अरे, ये तो चड़ों गए हिलते ही नहीं अगर ये ये ही रहे, तो इस कबरे का क्या होगा अरे, इस कबरे का किराया अरे, अरे कोई तॉरो, अरे तॉरो, कैसी मसी मत आए हैं हमपर अरे देखो, लोगों देखो, मेरे सुष्यों जी को क्या हो गया अरे दोड़ो दो, अरे देखो, देखो, अरे क्या हो गया, अरे दोड़ो चमत कार, आज क्या देखो, आज की दादा खबर, एक अजुमे की बात, आज में पच्छा देया चमत कार, आज की दादा खबर, आज में पच्छा देया शीतल, पिताजी को पत्थर हुआ देखने के लिए काफी भेड़ाने लगी है हमने उनके देखने पर जो टिकेट लगाया है उससे भी काफी आमलने होने लगी है सोचता हूँ अब नौकरी करने के क्या जुरूरत है मेरी भी एक लगा आखिर इस भीड को समालने वाला भी तो कोई चाहिए तुम्हारी बेहन बेहन हुई, हमारे दोनों बच्चे सभी इस काफ में लगे है लेकिन लोगों की हाथ रोज बढ़ती है फिर काफों में ही नहीं आती ठीक है, मैं नौकरी से स्टीफा दे रेता सुनो, तुम उस पूरी स्टीफी को देख रहे हो जो चड़ी के साहरे धेरे धेरे इस तरफ आ रही है हाँ, ये मैडम मारिया ने, इन्होंने शादी नहीं की तुम जानते हैं इसे? हाँ, ये पिताजी के दफ्तर में थी ने, मा भी इसे जानते थी क्यों, बात क्या है? ये हर रोज यहां आती है मालूम है भई, पिताजी के पत्थर हुए शहिद को हलके से छूती है उनके एर्दगिर्द घूमती है उन्हें चुपचाप देखती है घंटों के करीब बैठी रहती है मुझे मालूम है कभी कभी बातें भी करती है पत्थर की पत्थिमा से, खुद से लगता है पिताजी को बहुत सारा चाहती थी हो सकता है मैंने चाहती ये रोज यहां आए लेकिन क्यों? ये तुभारे पिताजी के आँखों में देर तक इस तरह देखती है मानूम में कुछ तलाश कर रही हो उनके आँखों में इस तरह देखने के बाद इसके आँखों में अचीव वहशत उतराते है इसके आँखें आँख की चिंकारिया बन जाते है तब ये मेरी तरफ इस तरह इंखोड़ती है कि मुझे मुझे इससे टड़ लगने लगता है जैसे इसकी जलती आँखों में कुछ सवाल हूँ देखो देखो इधर या रही है हलो मेडम मारिया कैसे हो बीटे ठीक हूँ मेडम ये हर रोज आप यहां क्यों आते है देन दयाल मेरे आदर्श थे आतर्श जड़ हो गए तुमने मुने नुमाईश बना दिया अपने फायते के लिए उन पर टिकेट लगा दिया मैं टिकेट खरीद कर आती हूँ इसमें तुम्हें क्यों अतरास है वो आप घंटों पिताजी की पत्थरबनी प्रतिमा के पास बैठी रहती है उनसे बादे करती रहती है हमें अच्छा नहीं लगता है मुझे अच्छा लगता है मेरा यहाना देंदयाल को भी अच्छा लगता होगा आप यह कैसे जानती है आत्मा मर है बीटी जीसे सिंदा है वे बिलीव इन इट आखिर मेरे ससुर आपके आदर्श्चियों थे आपकों से क्या सारुकार था क्या दिया हुनी आपको जानना चाहती हो तुम तो सुनो खुसा अदमी ने मुझे अकीले सिंदा रहने की ताकत दी वरना वरना ही शेहर छोड़कर मैं कभी की चली गई होती उन्होंने दुनिया की भूकी नसरों से मुझे बचाया उनकी तपकती गली इस लार से मेरी हिफास्थ की यहाँ उनकी मुझेस्मे के सामने बैटकर मुझे सुकून मिलता है लेकिन आप मेरी ससुर के पास बैटकर क्या बाते करती हैं बाते एक आदमी जिसे तुमने पत्थर हो जाने पर मजबूर कर दिया जिसे तुमने खामोश कर दिया क्या वो मुझे बाते करेगा देखे हम नहीं चाहते कि आप यहाँ आए नहीं बेटा नहीं हैसा मत का हो हैसा मत का हो इस सितीन देहल की रूख को तकलीव होगी हमें इसकी परवा नहीं है परवा तो तुम्हें पहले भी कभी नहीं थी उनकी है हम जो आज पत्थर बन कर भी तुम्हारी हर्द जरूरत को पूरा कराई उसके लिए इतनी बेरह्मी ओ नो गॉट नो ऐसा मत करो ऐसा मत करो उस आत्म बलिदानी का यही हश्र होना था तुम गॉट सितरो ऐसा मत करो हमें कल से यहां नहीं होगी बिल्कुल नहीं होगी अंदर चाकार इसके लिए तीन तेहार से अची माफी माख लूगी बहाश्र नहीं मैडम मारिया टिकेट लीजी और आगे बढ़िए ठीक है ठीक है मैं कल से नहीं होगी मैं कल से नहीं होगी तुम ने उस मुज़ोर को अंदर क्यों जाने दिया देखा नहीं आसपास कितने लोग जमा हो गए थे उसकी बातें मुझे अंदर तक चील रही है कह रही थे कल से नहीं होगी तीन तेहल से माफी माग लूगी सुनो अगर कहीं तुम तो यह ही डर जाती हो कोई आहित नहीं होगा चलो भाई चलो अंदर चलो अंदर चलो टिकेट लो टिकेट लो टिकेट लो अंदर देखो अंदर चलो अंदर चलो अंदर देखो आगी जो पत्थर बन गया अंदर चलो, अंदर चलो, देखो आपका आपका सुनो, वो शाम को बजार से केल्शिम की कोलियां लेते आना क्या, यानि यह तुम, यह तो खुशी की बात है है तो, लेकिन लेकिन क्या आज में जब मंदिर गए क्या हुआ वहाँ वहाँ कधा हो रही थी फिर अहिल्या प्रसंचन रहा था शिराम की चर्णो के सपर्ष से वो पत्थर से जीवन दो गई थी सो तो है कहीं कहीं मेरे कर्थ में पलने वाला बालक कैसी बातें करती हो शीतल हर्गीस नहीं मैं चमतकार की बात कर रही हूँ जैसे मेरे ससुर पत्थर बन गए अगर मेरा होने वाला बच्चा भी संयोंक से कोई चमतकारी जीव हुआ और उसके चूने से ये पत्थर से जीवित हो गए तो हमें बहुत नुकसान होगा अरे तुम भी अपनी नौकरी छोड़ चुके हो हम तो बर्बाद हो जाएंगे नहीं ऐसा नहीं हो सकता ऐसा नहीं हो सकता शितल अब चमतकार हर रोज नहीं होते लेकिन अगर हो गया तो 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 हम सच मुछ बर्बाद हो जाएंगे नहीं, कभी नहीं मैं नहीं चाहती ऐसा हो नहीं, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, कभी नहीं, कभी नहीं हमारे परिवार में कोई राम नहीं जन्मेगा कोई नहीं जन्मेगा कोई नहीं जन्मेगा देश के मशूरूर सेट चांदीवाला का नाम सुना है जी आपने जी हाँ वो आपके शहर में पहाड़ी पर एक मंदिर बनवाना चाहते हैं जी अच्छा मुझे मुझे लिए मैं सेट चांदीवाला का मुनी हूँ आप से कुछ बाते करना चाहता हूँ जी कहिए सेट जी चाहते हैं कि वो जो मंदिर बनवा रहे हैं उसमें आपके पिता जी की पत्थर बनी प्रतीमा इस्थावित करें हाँ इस काल में आपके पिता जी का आदमी से पत्थर बन जाना एक अद्भुत चमतकार है जी हाँ और आप हमसे इसका सोदा करेंगे जी कर लीजिये जी इसके बारे में इसके बारे में मैं अपनी पत्नी से बात करना चाहूँ जी जी वो ऐसा है कि हमने ये प्रताव उनके सामने रखा था जी वो राजी है जी वो राजी है तो लीजिये लीजिये वो भी आ गई वह भी आ गई आप आपस में बात कर लीजिए जी सुनो हम ये सौधा कर लेना चाहिए इससे बहुत सी समस्या है अपने आप हल हो जाएंगी क्या कोई समस्या है आपकी जी नहीं नहीं बहुत कम है एक लाख ये भी कम है एक लाख अस्ती हदा अभी और अभी और दो लाख हमारी जिंदगी भर की रोटी है ये पत्थर धाई लाख हमारी कई आने वाली पीडियां इसके जरी अपना पेट भरेंगी तीन लाख आपी नहीं है चार लाख हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं उन्हें हमें आदर्श व्रती बनाना है इसके लिए ये रकम कम है पाँच लाख पाँच लाख पाँच लाख अच्छा तो फिर इस पत्थर को खाणने के लिए मैं कारिकर भेशता हूँ है ये अरे ये काम क्यो रोक दिया इन्हें छेनी हतोड़े से उखाणने की तमाम कोशिशे बेकार हो गए जी कोई और तक लीब सोचें वो ही तो सोच रहा हूँ जी उखाणने में सफल नहीं हुए तो जो सवदा किया है वापस लेना होगा जी वो एडवांस जो रकम पेश की दिया ना जी वो आपको लबदा नहीं होगी नहीं ऐसा नहीं होगा तो इन्हें उखाणने में हमारी मदद कीजिए जी हम भी कोई तरकीब सोचते है हम पूरी कीमत तभी दी जाएगी जी जब ये पत्थर यहां से उखाण कर मंदिर में स्थाफित कर दिया जाएगा जी अब क्या करें करें क्या उखाणने के लिए कुछ न कुछ तो करना ही होगा तुमने कुछ सोचा सोच भी लिया है इंतसाम भी कर लिया है कैसा इंतसाम वो सामने देखो हां ये ये तो बड़ी करौत है हाँ, उठाओ इसे इसका एक सिरा तुम पकड़ो हाँ, ये ये पकड़ लिया खेलो, एक सिरा मैं पकड़ते हूँ अब? अब इसके पैर कोट दो ये ठीक रहेगा, ये ठीक रहेगा ये、 काम शुल हुआ भाँ, कोट रहेगा हाँ, थाँ, थाँ थाँ, थाँ थाँ, थाँ मैं कट रही है मैं कट रही है आई ये आई ये श्रीमान ये गतलगा है आदर्शों के मुल्यों के आई ये यहाँ आई ये है कौन? हरीश ची आई ये आप मुझे जानते हैं आप तीन नियार जी के सुपुत्र हैं आप तो सब जानते हैं हाँ आई ये देखिए आदर्शों का तासा गोष्ट ये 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 तो ये ये तो ये तो लोलोहान अद्मी है खोल खोल हुद है यह दिशों का खून है, मुर्नों का खून है, ऐसा नहीं हो कहा है, तरगए। मैंने मेरे सपने में देखा, अहता है। दर्मन करें। क्यों व्यद चिंता करते हो, जो हुआ, अच्छा ही हुआ मेरी, मेरी आखें खुल गई है, मेरी आखें खुल गई है आप हमारे आधर्श हैं, मुल हैं, हमारी जड़ है, हम अपनी जड़ें नहीं काटेंगे अग्यान में हमसे कोई भूल हो गई हो, तो शमा करें पिताजी हमारी जड़ें कट गई, तो हम निराधर हो जाएंगे, ये मूल ही हमारे आधर है हाँ, ये मूल ही हमारे आधर है ये मूल ही हमारे आधर है आधार ये आपने शे हमें दुल्ला का लिखाई ये नाटेक सुना निर्देशक थे मुम्ताज शकेब प्रस्तुतिक अन्ट सहायक आनंद किशोर माथुर नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे सरुशे मन्जुल मुकुल नंदलाल शर्मा सुमन माथुर लता गुपता शेशी प्रकाश शर्मा वासुदेव भट और राजेश कोयल ये नाटक आकाशफनी के जैपूर के इंडर पर तयार किया गया था